इंपॉर्टेंट है समझना और याद करना, उसमें से एक में पंचर है, जो याद करते हैं वो दोबारा भूल जाते हैं, हवा निकल जाती है। इसीलिए बच्चे इस डर से कि कुछ भूल ना जाए एटलीस्ट एग्जाम तक, हर वक्त कुछ ना कुछ याद करते रहते हैं। वो एग्जाम में घुसने से, एग्जाम हॉल में एंटर करने से दो मिनट पहले तक भी यही सोचते रहते हैं, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला एक बार वापस याद कर लेते हैं, ये डिफिकल्ट इक्वेशन एक बार फिर से सोच लेते हैं, ये पॉसिबल आंसर है, मैम ने कहा था जरूर आएगा, मम्मा सुनना मुझे याद हुआ है नहीं हुआ, पापा देखना अभी भी मुझे याद है नहीं है, ये लॉन्ग आंसर एक बार वापस दोहरा लेता हूँ। फ्रेंड्स को बोलते हैं यार बेल बजने वाली है, तुम मुझसे सारे स्क्वायर रूट सुन ले एक बार, मैं तुझसे क्यूब रूट सुन लूंगा। ये सब कुछ तब तक चलता रहता है जब तक कि हम एग्जाम हॉल में एंटर नहीं कर जाते। याद करिए उन दिनों को, एग्जाम टाइम एग्जाम हॉल में एंटर करते हैं, सारा पेपर खोल के देखते हैं, कई बार बड़ा गुस्सा आता है जब हमारे सामने कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जिसके लिए दिल कहता है ये सुबह तक याद था अब याद ही नहीं आ रहा। इतनी बार पापा को सुनाया था, इसमें सेवन पॉइंट्स हैं लेकिन सेवन में से केवल फाइव ही याद आ रहे हैं, दो कहाँ चले गए। इतनी बार मम्मा को ये सुबह ही लॉन्ग आंसर रट रट के याद करके सुनाया था, लेकिन इसकी स्टार्टिंग याद नहीं आ रही, कोई स्टार्टिंग बताते, और हम कुछ ना कुछ मिस करते हैं। आप में से कितने बच्चों का ऐसा हुआ है? सभी के साथ हुआ है। पेपर हम खत्म करते हैं, हॉल से बाहर निकलते हैं, ज्यादा गुस्सा तब आता है जब वो सवाल जो अंदर तो याद नहीं आया, बाहर आते ही अपने आप ही याद आने लगता है। आप में से ऐसा किसी के साथ हुआ है? सभी के साथ हुआ है। यानी बाद में वो आंसर याद आ गया, पहले वो आंसर याद नहीं आया और बाद में अपने आप याद आया। ऐसा क्यों हुआ? बाद में वो आंसर याद आया, ये इस बात को साबित करता है कि वो भूलते भूले नहीं थे आप, वो आपके ब्रेन के अंदर ही था। जैसे घर में चीजें घर के अंदर होते हुए भी टाइम पर नहीं मिलती तो हम उसे खोना समझ बैठते हैं, उसी तरह से जब चीजें या इंफॉर्मेशन दिमाग में टाइम पर याद नहीं आती तो हम उसे भूलना समझ बैठते हैं। इनफैक्ट आप कभी कुछ नहीं भूलते, सिर्फ मिसप्लेसिंग होती है। तो आपको सीखना है रिकलेक्शन, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम पढ़ना नहीं है, लिखना नहीं है, समझना नहीं है, और याद करके ही एग्जाम देने गए थे, इसका मतलब याद करना भी नहीं है। मेन प्रॉब्लम है टाइम पर याद ना आना, इसको कहते हैं लैक ऑफ रिकलेक्शन, क्योंकि ये चीज कभी आज तक किसी ने सिखाई ही नहीं। रिकलेक्शन पार्ट पे आज तक कोई training नहीं हुई और इसी वजह से आपको एग्जाम में मिस्टेक्स होती हैं और फ्यूचर में तो कुछ याद रहता ही नहीं। इसके लिए चाहिए आपको शक्ति, S for skills, recollection skills, H for habit, memorization habit, at A for attitude, learning और positive attitude, K for knowledge, memory techniques और पढ़ाई को साइंटिफिक तरीके से करने की नॉलेज और पढ़ाई का पूरा कंटेंट आपके ब्रेन में, टाइम मैनेजमेंट, कम टाइम में ज्यादा सिलेबस कवर करने के तरीके और इंटेलिजेंस यानी बहुत ही तेज दिमाग जिसमें स्किल्स का डेवलपमेंट भी होता हो। इन सब का जवाब है नब्बे परसेंट की पढ़ाई करने के लिए जो बच्चे पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ाई करते हैं उनकी पढ़ाई का टाइम बढ़ा करके अच्छे मार्क्स लाना तो हर कोई बताता है, जो कि मुझे लगता है मच्छर मारने के लिए सारे घर को आग लगा देना। इसकी बजाय टाइम को घटा करके अच्छे मार्क्स कैसे लाएं वो सिखाता है ब्रेन साइंस। मैंने डॉक्टर मनाहल तैबत जो सऊदी अरबिया में रहते हैं, जिन्होंने वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अच्छी ब्रेन साइंस देने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा और दुनिया में मल्टीपल रिकॉर्ड तोड़े। और अपने दस साल की पूरी स्टडी से मैंने पाया कि इंडिया के सत्तानवे परसेंट बच्चे जो स्ट्रेस में रहते हैं उन्हें यही नहीं पता है कि पढ़ाई को अच्छी तरह याद करने के memory टेक्निक्स भी होते हैं। चलिए मैं आपको सिखाता हूँ। memory टेक्निक से आपका लेफ्ट और राइट ब्रेन, ये दो ब्रेन होते हैं, एक लेफ्ट और एक राइट। लेफ्ट लॉजिक में डील करता है और लेफ्ट राइट क्रिएटिविटी में। यानी आपका लेफ्ट ब्रेन लॉजिकल होता है, जैसे मैथमेटिक्स है, साइंस की थ्योरीज हैं, ये लॉजिकल चीजें हैं। वैसे ही जो राइट ब्रेन है वो क्रिएटिव होता है और इसी के साथ साथ फैक्ट्स को स्टोर करता है, जैसे कि history, geography, polity, economy, science के फॉर्मूलाज, मैथ्स के formulas, general awareness, definition, derivation, vocabulary, dictionary, long answer, short answer, long theory, objective types question, association formulas, maps, diagrams, abbreviations, इतनी सारी चीजें और भी आपको याद करनी होती है। और आप मैथ्स नहीं भूलते, आपको प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन करना तो आज भी आता है क्योंकि वो समझने की चीज है, लेकिन जो जो चीजें आप याद करते हो वो भूलते हो क्योंकि आपको जिंदगी में किसी ने परमानेंटली याद करना नहीं सिखाया। उसका सीक्रेट है लेफ्ट और राइट दोनों ब्रेन को आपस में जोड़ देना। इसके लिए आपको एक प्रिंसिपल सीखना पड़ेगा और वो प्रिंसिपल है C R I S M A S, Christmas. किसी भी लर्निंग के लिए सबसे जरूरी चीज है सी फॉर कॉन्सेंट्रेशन, यानी किसी चीज को मन लगा के, ध्यान लगा के दिमाग में रखना। लेकिन आपने पाया कि पढ़ाई में ही ध्यान नहीं लगता और पढ़ाई में ही मन लगाने पर दस से पंद्रह मिनट बाद दिमाग कहीं और चला जाता है, जबकि वीडियो गेम में, टीवी में, मूवी में, इंटरनेट पर और आपकी फेवरेट चीजों में तो आपका दिमाग काफी देर तक बना रहता है। टीवी और मूवी में जब आप पूरी तरह से इन्वॉल्व होते हैं तो आसपास की आवाजें भी आपको डिस्टर्ब नहीं करती और पढ़ाई करते वक्त जरा सी खटपट भी आपको डिस्टर्ब करती है। इसका मतलब क्या है? इसका सिंपल मतलब है कंसंट्रेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है इंटरेस्ट। जिस चीज में आपका इंटरेस्ट है उसमें कंसंट्रेशन अपने आप ही हंड्रेड परसेंट हो जाता है। पढ़ाई के साथ प्रॉब्लम है कि पढ़ाई उतनी इंटरेस्टिंग नहीं है जितनी बाकी चीजों में आपका इंटरेस्ट है। क्यों ना पढ़ाई को ही इंटरेस्टिंग बना दिया जाए। ब्रेन साइंस आपके लाइफ में पांच काम करता है। Number one, exam result increase करता है। नंबर टू, आपकी memory को दस गुना तेज करता है, यानी जो चीज पहले आपको दस घंटे में याद हो रही थी वो memory टेक्निक से एक घंटे में याद हो सकती है। नंबर थ्री, परमानेंट memory, जो कुछ आपने memory टेक्निक से याद किया वो न सिर्फ एग्जाम तक बल्कि जिंदगी भर याद रहता है। नंबर फोर, पढ़ाई में एंटरटेनमेंट, पढ़ाई बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही विजुअल मैनर में हो जाती है जिससे पढ़ाई में भी मजा आने लगता है। और नंबर फाइव, साथ सफल बनाने वाली होलिस्टिक सक्सेस स्किल्स का डेवलपमेंट, जो कि यूजुअली दुनिया में किसी भी पढ़ाई में अधिकतर लोग नहीं करवाते। ये सब चीजें आपको मिल सकती है अगर आप पढ़ाई को इंटरेस्टिंग बनाना सीखें और पढ़ाई के साथ साथ पढ़ाई को पक्का याद करने की टेक्निक भी सीखें, जो कि है ridiculous thinking, imagination, sleep management, mnemonic science, association और साइंस ऑफ बिलीफ। इसमें से किन किन बातों के बारे में आपको पता है? I hope अधिकतर बातें आप नहीं जानते होंगे और इन्हीं से बनते हैं, ये बेसिक्स है।
इनसे बनते हैं बाईस memory methods, अट्ठावन एप्लीकेशन, हंड्रेड से ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स। आपकी पढ़ाई पर कौन सा टेक्निक यूज होगा जो कि एक टूल बॉक्स की तरह होता है। memory training एक टूल बॉक्स जैसा है। हमारे घर में जब मैकेनिक आता है किसी चीज को ठीक करने के लिए, तो उस चीज को ठीक करने की नॉलेज तो ब्रेन में रख के आता है, लेकिन साथ ही साथ एक टूल बॉक्स भी लाता है। टूल बॉक्स अगर वो नहीं लाएगा तो उस किसी भी चीज को ठीक करने की नॉलेज होते हुए भी वो उसे ठीक नहीं कर सकता। ये कॉमन सेंस की बात है। इसी तरह से पढ़ाई में नॉलेज तो आपको स्कूल्स में भर भर के मिल रही है, लेकिन उस नॉलेज को एक्शन में बदलने का, परमानेंट memory बनाने का और लाइफ में काम में लेने का टूल आपके पास नहीं है। और यही चीज हम ठीक करेंगे। सबसे पहले रिडिकुलस थिंकिंग, पढ़ाई को अटपटा, रिडिकुलस और इंजॉयबल बनाना। फिर आता है इमेजिनेशन, पढ़ाई को इमेजिन कर पाना। अभी तक आप पढ़ाई सुनते हैं, पढ़ते हैं, रटते हैं, दोहराते हैं, पर कभी इमेजिन नहीं करते हैं, कभी विजुअलाइज नहीं करते हैं। जो चीजें विजुअलाइज होती हैं, इमेजिन होती है, वो ही जल्दी याद होती है, क्योंकि इंसान की सबसे पावरफुल memory ही इमेज memory या आई memory है। लेकिन इमेज बनने के साथ साथ भी उनको एसोसिएट करना पड़ता है। जैसे घर में आपकी कई सारी चीजें टाइम पर नहीं मिलती, पेन खो गया, चाबी मिल, नहीं मिल रही, टीवी का रिमोट नहीं मिल रहा, सॉक्स नहीं मिल रहे, जबकि वो घर में ही है, जबकि वो इमेज फॉर्मेट में ही है, उनको देखा भी गया है। क्योंकि आप इमेज बनाने के बाद भी अगर एसोसिएट नहीं करेंगे, यानी आपस में नहीं जोड़ेंगे, तो भी वो चीजें स्कैटर्ड रहते हुए टाइम पर नहीं मिलती। एग्जाम्पल के तौर पे आपने कभी नहीं सुना होगा नींबू खो गए या टमाटर नहीं मिल रहे, क्योंकि उनको एसोसिएट करते हैं हम फ्रिज से। जिस तरह से कपड़े अलमीरा में, जूते शू रैक में, किताबें बुक रैक में, बर्तन किचन में और सब्जियां और खाने पीने की चीजें फ्रिज में रखते हैं तो मिल जाती है, और बाकी चीजों का आप कहीं भी उठा के रख देते हैं तो घर में होते हुए भी नहीं मिलती है। It is because of lack of association. पढ़ाई में आपको इमेजिन करना है, रिडिकुलस थिंकिंग रखनी है और एसोसिएट करना है। ऐसा करते ही आपके लिए जो ब्रेन करेगा उसे कहते हैं निमोनिक साइंस, यानी पढ़ाई को ऑडियो विजुअल और आर्टिफिशियल memory में बदल देगा। और उससे जब भी आप सोएंगे यानी स्लीप मैनेजमेंट होगा तो वही memory आपकी परमानेंट memory बन जाएगी। इस पर आपको विश्वास रखना पड़ेगा और इसे ही कहते हैं साइंस ऑफ बिलीफ। चलिए इसके छोटा सा एक्सपेरिमेंट हम करते हैं। मैं आपके सामने कुछ वर्ड्स रखता हूं और ट्राई कीजिए उन वर्ड्स को आप दस सेकंड में मेमोराइज करने का। और इसके लिए मैं एक एग्जांपल आपको दिखाता हूं। फ्रेंड्स, मैं आपको एक टूल बॉक्स की तरह, जैसे एक का टूल बॉक्स होता है ना, हाँ yes of course Bhavna, I can also explain this in English too. I will tell you कि like a toolbox is a helping box wherein so many instruments and tools are there to fix any problem. Suppose your problem is to uh, loose or is to open the screw, then you need a screwdriver. Suppose you are dealing with nuts, then you need a wrench. Suppose you are dealing with cutting a wire then you need a cutter, which means if you do have the toolbox only that would help you if you really want to fix a kind of technical problem. इसी तरह से पढ़ाई के अंदर भी आपको सिर्फ रटना और दोहराना सिखाया गया, आपके टूल बॉक्स में अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, अलग अलग क्वेश्चंस के लिए अलग अलग मेथड आज तक नहीं बताए गए, जिनमें से एक मेथड मैं आपको सिखाता हूँ, चेन मेथड। चलिए, इसका मतलब होता है एसोसिएशन का सबसे बेस्ट मेथड। आपके सामने कुछ वर्ड्स हैं, these words are, you need to memorize these words as and when I stop talking about them, you need to try to recollect them. Words are photo frame, scooter, window, butterfly, snake, sword, Michael Jackson, sofa, gold, tiger, chocolate, pot, tube light, bird, keys. Suppose I remove it, फिर से हटा देता हूं। अब क्या can you recollect और recall all these words in same order, और इसको सीधा और उल्टा इसको सुना सकते हैं अभी आप? क्या ये आपको याद हुए? आपका ब्रेन कहेगा नो, क्योंकि टाइम बहुत कम मिला, जबकि आपका ब्रेन ने कैप्चर कर चुका है, सिर्फ एसोसिएट नहीं किया है। अगर मैं पूछता हूँ बताओ जितने वर्ड्स मैंने बोले थे, क्या उनमें मैंने रस्सी बोला था, रोप? देखिए आपका ब्रेन कहेगा नो। क्या मैंने उसमें एरोप्लेन बोला था? आपका ब्रेन कहेगा नो। क्या मैंने उसमें निडल बोला था? आपका ब्रेन कहेगा नो। बट क्या मैंने उसमें सोफा बोला था? इंस्टेंटली आपका ब्रेन will say yes. क्या मैंने उन वर्ड्स के अंदर टाइगर बोला था? इंस्टेंटली आपका ब्रेन से यस। क्या मैंने उन वर्ड्स के अंदर कोई फोटो फ्रेम बोला था? आपका ब्रेन बोलेगा यस। कहने का मतलब ये कि फर्स्ट टाइम में your brain knows कि this thing has gone to your brain but it is non associated, that is the reason you are not being able to recollect the order. और आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन और आंसर के सीक्वेंस ऑर्डर को याद करना पड़ जाता है, इसी वजह से आपको कंफ्यूजन होते हैं। देखिए अब इसको एक तरीका बताता हूँ। एक तरीका तो है रटना और दोहराना। The first method जो पुराना मेथड है, जैसे कि पुराने जमाने के लोग सौ किलोमीटर पैदल जाते थे तो उनको दो दिन लगते थे, आज लोग साइंटिफिक तरीके से जाते हैं तो दो घंटे लगते हैं कार से। इसी तरह से पुराना तरीका रटना और दोहराना और नए तरीके memory methods. तो अब ये देखिए, ये लिस्ट को अगर आप ऐसे याद करेंगे तो अगर ये लिस्ट बड़ी होती जाएगी तो आपको और ज्यादा टाइम भी लगेगा और इसको भी कम से कम बीस पच्चीस बार आपको रिवाइज करना पड़ेगा और उल्टा सुनाने के लिए फिर से देखना पड़ेगा, क्योंकि अभी भी आपको स्कूल के क्वेश्चन जो पहले से याद है उनको भी आप उल्टा नहीं सुना सकते। जनगण मन ट्राई कीजिए उल्टा सुनाने का, या ए बी सी डी को ट्राई कीजिए उल्टा बोलने का, ब्रेन रोकेगा और बहुत मेहनत लग जाएगी। क्योंकि जनरल memory जो होती है वो नॉन सिक्वेंशियल होती है। उस memory के साथ दिक्कत ये होती है कि वो सिर्फ और सिर्फ एक ही पैटर्न बनाती है, जबकि विजुअल memory जो होती है वो अल्टीमेटली चैनलाइज्ड memory होती है और वो कहीं से भी एक बार में याद होती है। इसका तरीका है visual memory, that is called imagination. अब देखिए इस चित्र को, और केवल दस सेकंड में देखेंगे। आपके दीवार के ऊपर एक फोटो फ्रेम है, उस फोटो फ्रेम के अंदर एक स्कूटर का पिक्चर है, उसके जस्ट नीचे एक विंडो है, उसमें से एक बटरफ्लाई उड़ता हुआ बाहर आ रहा है जो एक काले सांप का पीछा कर रहा है, that is chasing a black snake. और snake is holding a sword, सांप के मुंह में तलवार है, जिससे डर के मारे माइकल जैक्सन सोफा के नीचे घुस गया, because being scared of this So the Michael Jackson has gone under a sofa और sofa is made of gold. ये सोफा गोल्ड से बना हुआ है और सोफा के ऊपर एक टाइगर बैठा है जो चॉकलेट खा रहा था, किटकैट चॉकलेट। तभी वहां पर किसी ने उस टाइगर के सर पे एक पॉट रख दिया जिसके अंदर दो ट्यूबलाइट है जलती हुई, उसके ऊपर एक बर्ड बैठा है जिसके चोंच में चाबियां हैं। अब इसको मैं हटा देता हूँ। अब दोबारा ट्राई कीजिए और अब ट्राई करिए चैट बॉक्स में लिखने का कि क्या क्या आपने देखा था। देखिए क्या फर्क पड़ता है। Can you tell me what was the first word? Okay, first word was photo frame. अब बताइए इसके बाद कुछ याद आ रहा है? फोटो फ्रेम के अंदर किसका पिक्चर था? Can you tell me? Yes, you are right, scooter. चलिए सोच सोच के बताइए उसके नीचे किसका पिक्चर था? Yes, you are right, the next word is window. Window के बाद वाला वर्ड बताइए। Can you tell me? Yes, you all people are writing good. Butterfly. Butterfly was chasing whom? किसका पीछा कर रही थी उसका? Can you tell me the answer? Snake. Okay, if the snake was there, what snake was holding? क्या पकड़ रखा था स्नेक ने? That was sword. Sword से कौन डर रहा था? Who was getting frightened of sword? Can you tell me? बताइए, आप बता सकते हैं। It was tiger. No, it was Michael Jackson. Yes, Michael Jackson was Michael Jackson was hiding himself under what? किसके पीछे छुप गया था? Yes, next word is sofa. Sofa किसका बना हुआ था? Can you tell me the next word? Very good. अधिकतर लोग बोल रहे हैं गोल्ड का सोफा। गोल्ड के सोफे के ऊपर बैठा हुआ कौन था? What was the next word? Can you tell me the next article name? Yes, that was tiger. Tiger was eating something. क्या था in in the hand of tiger? Can you tell me? It was chocolate. Very good. Chocolate खाते हुए जो टाइगर था वो अपने सर पे, उसके सर पे क्या रखा हुआ था? Just go to the picture, refer the picture, you can you can recollect. Yes, pot, you are right. मटका, पॉट। पॉट के अंदर क्या था? Can you tell me the next word? Very good, tubelight. बहुत सारे बच्चों ने लिख दिया। ट्यूबलाइट के ऊपर क्या था? Can you tell me? Yes, it is bird. और बर्ड के मुंह में क्या था? It was keys. Fantastic. आपके लिए मैं क्लैपिंग करता हूं कि आपने पहली बार लाइफ में कोई आंसर फर्स्ट फर्स्ट टाइम में ही मेमोराइज किया है। Yes, of course I can explain and I will try to be bilingual. Now, it is not only that you have memorized for the first time or you have memorized it uh, because of uh, uh, with the help of imagination by using only one reading. Alongside, you have memorized it permanently too, and it is one hundred percent recollectable. How? You just try to uh, pronounce all these articles and words in reverse order. Try to have a reverse order uh, memory. Uh, last word kya tha? What was the last word? That was keys. Keys se pehle, just refer that picture. Keys se pehle, what was the previous word? Okay, bird. Bird se pehle, yes, fantastic, you are right. Uh, tube light. Tube light se pehle, you are right, that is pot. Pot se pehle, what was previous than pot? What was previous to pot? Of course, it is tiger.
What tiger was eating? It was chocolate. What uh, tiger was sitting on what? What tiger was sitting on? Which thing? That was sofa. What sofa was made of what thing? That was gold. Sofa के नीचे क्या है? Can you tell me the previous word? Yes, you are right, Michael Jackson. Michael Jackson was scared of what? किससे डर रहा था वो? Can you tell me that word? Yes, that was sword. Sword किसने होल्ड किया हुआ था? Can you tell me this particular word? Sword was held by what? किसने पकड़ा हुआ था? Yes, it was uh, snake. Snake का पीछा कौन कर रहा था? Snake was chased by whom? किसने चेज किया था स्नेक को? Snake was chased by whom? Tell me. Yes, butterfly. Butterfly कहाँ से आ गया? Uh, where the butterfly was coming from? Yes, it was uh, it was window. And window से ऊपर क्या है? What is above the window? What is uh, yes, it is scooter. And scooter का पिक्चर कहाँ है? What is the first word और previous word photo frame? Fantastic, आपको उल्टा भी याद हुआ। Thank you so much friends. इस वक्त आपने प्रूव किया कि once we change the method, we can we, we can change the time, the effort, the comfortability and the format or concentration also. That was the rule. तो that is called brain science, जो आपके साथ ऐसा करता है। और ये सिर्फ एक मेथड नहीं है, जितने बच्चे चाहते हैं, the students who want कि we really want, it was only to give you the idea कि देखो ऐसे भी याद हो जाता है। बट इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप इसको लाइफ में और पढ़ाई में यूज करना चाहते, जो मैंने बताया तो पढ़ाई का मेथड भी नहीं था, it was हाँ it was the method of proving, उसको प्रूव करने के लिए था कि yes we can memorize in this way too. But अगर इसको पढ़ाई में यूज करें तो your brain can become a computer, you can use your brain as a head top computer and you can score twenty-five percent more marks by reducing the study time, and you can make the competitive examinations very easy. You can score high in your classroom and you can become a meritorious too. Or not only you, यहाँ तो there was a parent who cracked thirty-five government exam with the help of memory techniques. So that gives you sharp focus, energetic mind, stress-free mind, faster recollection, dynamic memory, energetic body, positive attitude and strong retention. But where from you can get these memory training as a training from? Yes, of course, आपको कहाँ से मिलेगा ये? इसके लिए you just need to focus the last one minute uh, explanation कि अगर आप भी चाहते हैं कि नहीं ये मुझे मिले तो आपको क्या करना है। नंबर वन, डिसाइड करना है कि आज से मैं अपनी पढ़ाई में memory training का इस्तेमाल करूंगा। नंबर टू, memory training की training लेने के लिए जो भी इनिशियल इन्वेस्टमेंट होगी, यानी सॉफ्टवेयर या घर बैठे ही इसकी training लेने के लिए हमारा एक एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर है, then you need to use this. और तीसरा जो बेनिफिट है इसके, जो तरीका है वो है कि उसके बाद उस सॉफ्टवेयर पे डेली पैंतालीस मिनट्स लगा के रोज एक वीडियो और एक कंटेंट देखकर, कंप्लीट एपिसोड देख के और फिर अपनी पढ़ाई कंप्लीट करनी है। How many methods are there? Twenty two methods, जो कि अलग अलग सब्जेक्ट्स के हिसाब से काम आते हैं। अब कहाँ मिलेंगे वो देखिए, यहाँ मिलेंगे। इसका आप एग्जाम्पल भी, एक डेमोन्स्ट्रेशन भी ले सकते हैं पढ़ाई के हिसाब से भी। ये रहा Brainywood India dot com. अब Brainywood India dot com इस सॉफ्टवेयर पर जाएंगे, it is India number one first software जो ना सिर्फ पढ़ाई में समझा समझाना सिखाता है, बल्कि that makes you memorize too. और इसके कुछ टेक्निक मैंने अभी आपको बताया था, वो नॉन स्टडी एग्जाम्पल था, लेकिन ये देखिए डायग्राम कैसे याद करें, पॉइंट वाले आंसर कैसे याद करें, थ्योरी कैसे याद करें, ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ दिए हैं। कंट्री कैपिटल इस तरह के एमसीक्यूज कैसे याद करें, ये एग्जाम्पल्स यहाँ दिए हैं। और जब आप इसको देखेंगे तो आप पाएंगे ये एक तरह का ओटीटी प्लेटफॉर्म है। It is like O T T wherein not only subject और courses, these are like web series. Okay, जैसे वेब सीरीज होती है ना, you can see these web series. और इसमें फाइव लेवल्स हैं, फिर जीके है, और इसके साथ एक फ्री कॉन्सेप्ट भी दिया हुआ है ताकि आप इसको समझने के बाद में आगे बढ़ सकें। इस पूरे प्रोग्राम की फीस अगर आप यहाँ से जाते हैं, इस प्रोग्राम पे जाते हैं तो ये सारे, ये केवल एक ओपन होगा, इसमें आप डेमो देख सकते हैं। उसके बाद आपको आगे के सारे लेवल कंप्लीट करने हैं तो आपको फीस देनी पड़ेगी, जिसको अगर आप यहाँ से जाते हैं तो that fees is four thousand rupees. You can see if you go by this software and you go through this window, तो यहाँ पर आपको बनना, ये देखिए हर एक लेवल पर एपिसोड्स हैं, जैसे वेब सीरीज में होते हैं, उसके बाद क्विज है, फिर डाउनलोडेबल कंटेंट है। ये करने के बाद में फिर आप इस कोर्स को अगर लेना चाहते हैं, then you need to become a Birbal, little Birbal, that was intelligent. तो लिटिल बीरबल प्लान जो three thousand nine hundred ninety nine यानी फोर थाउजेंड का है, यानी लाइफ में पढ़ाई में पढ़ने लिखने और समझने को लाखों रुपए दिए हैं, तो क्यों ना वन टाइम एक बार अपने ब्रेन को, अपनी memory training को दिया जाए फोर थाउजेंड। लेकिन जो लोग जहां से आज आपके पास लिंक आया है, कहीं ना कहीं से तो आया होगा, कहीं से भी लिंक आया होगा जिसके थ्रू आप यहाँ पर है, where from you have got this link today and you are able to see this program and me, you just need to contact the same person and tell him I really want to memorize and I want to learn memory technique. उस केस में आपको एक फ्री डेमो लिंक देंगे। Once you use free demo link और you are satisfied कि these memory methods are to be learnable, तो उसके बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, you need to go for the membership, और वो आपको एक की देंगे, चाबी देंगे जहां ताला लगाओ उसको खोलने की, and that is for three thousand, यानी कि वन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट आएगा और two thousand nine hundred ninety nine में आपको ये कोर्स वहीं बैठे बैठे सीखने को मिलेगा। और इस कोर्स के बारे में एक एक ऐसे पर्सन जिनका एक मूवी आया था जो भी स्टूडेंट स्ट्रेस पे और प्रेशर पे और पढ़ाई के बारे में था, सुना होगा आपने three idiot movie, right, three idiot. उस मूवी का जो जो कैरेक्टर है उस मूवी में, उनका नाम है शर्मन जोशी। आपने थ्री इडियट में तीन इडियट्स देखे होंगे, ओके, जैसे कि रेंचो, राजू और फरहान। उनमें से राजू ने हमारा कॉन्सेप्ट देखा और उसके बाद वो हमारे ब्रांड प्रमोटर बने। और वो देखिए उन्होंने क्या कहा, जरा चेक करते हैं और एक बार उनकी बातचीत और इस प्रोग्राम के बारे में वो क्या जानते हैं उसके बारे में देखते हैं। ओके, Are you able to see?
दोस्तों, पुरानी हिंदी फिल्म्स के डायलॉग्स तो आपको काफी अच्छे से याद होंगे, पर क्या मैथ्स इक्वेशंस या चंपारण सत्याग्रह कब हुआ ये याद है? नहीं ना? यही तो होता है, क्योंकि इंडिया में पढ़ाना लिखाना समझाना तो सब सिखाते हैं, लेकिन याद रखना कोई नहीं सिखाता। इसलिए न्यू साइंटिफिक memory टेक्निक्स पे बेस्ड Brainywood लेके आया है सीखने का नया और इफेक्टिव तरीका, जो ना केवल स्टूडेंट्स को एंजॉयबल तरीके से घर बैठे ऑनलाइन memory training देता है, पर साथ साथ उनके होलिस्टिक डेवलपमेंट पर भी फोकस करता है। तो बनाओ पढ़ाई को एंटरटेनमेंट, तो देर किस बात की। अपने सफल करियर की शुरुआत करने के लिए आज ही कांटेक्ट करें Brainywood India dot com पर। आइए बनाए एक intelligent India।
Brainywood, India's best innovative learning platform.
Download the app now. So friends, आपके लिए इतना ही कि आज मैंने आपको एक मेथड बता के ये बताया कि there are methods by which you can memorize, retain and recollect. ये एरिया आज तक आपने कभी सीखा नहीं, इसीलिए पढ़ाई में स्ट्रेस रहता है। अब आपकी चॉइस है, आपको पंचर गाड़ी में बैठ के ही गाड़ी जिंदगी की पढ़ाई की गाड़ी चलानी है या पंचर ठीक करना है, सिर्फ लेफ्ट ब्रेन से ही पढ़ाई करनी है, लेफ्ट और राइट दोनों को मिला के करना है, केवल और केवल पढ़ना लिखना और समझना करना है या याद करने के टेक्निक सीख करके पढ़ाई को याद भी करना है। क्योंकि आप इसे सीखे या ना सीखे, एग्जाम तो देने पड़ेंगे, याद तो करना पड़ेगा, और एग्जाम में क्वेश्चन आंसर जब आएंगे तो एग्जाम फोबिया से बचने के लिए आपको पूरे क्वेश्चन आंसर याद करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। आपके सामने आपका सोल्यूशन है Brainywood brain science, only three thousand rupees, जिसमें आप पांच बार दस बार पिज्जा खा के आते हैं या दो बार कपड़े लेकर के आते हैं, उसमें लाइफ टाइम के लिए आपको मिलेगा एक तेज दिमाग, सुपर पावर memory और एग्जाम के अच्छे रिजल्ट, इसके साथ लाइफ में सक्सेसफुल होने के स्किल्स भी। और ना सिर्फ केवल ये रिकॉर्डेड प्रोग्राम है, बल्कि इसमें लाइव क्लास होती है, अलग अलग सब्जेक्ट पर डिस्कशंस होते हैं, और हर महीने, क्योंकि ये जो आप फीस पे करेंगे तीन हजार रुपए, इससे आप छह महीने तक के लिए सब्सक्राइब्ड रहेंगे और आगे ये कंटेंट, न्यू methods और नए नए वीडियोस भी आपको देखने को मिलेंगे और बहुत सारी चीजें आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। All the best, thank you so much. I hope आपको आज का क्लास अच्छा लगा। जहां से भी आपके पास में आज ये लिंक आया है, उनसे तुरंत कॉन्टेक्ट करें और उनसे इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने की चाबी मांगे। ओनली थ्री थाउजेंड रुपीज में you can become meritorious.
Brainywood, India's best innovative learning platform.
Download the app now.